गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं नीतू चौधरी स्वागत करती हूँ आपका अपने परिवार SWADHYAYSHRI में। तो कैसे हैं आप सभी? I hope अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, घर पर होंगे, अपने घर वालों का अपना ध्यान रख रहे होंगे। तो आइए आज की क्लास की शुरुआत करते हैं एक मोटिवेशनल कोड के साथ, जिसमें आज का हमारा कोड क्या है कि स्ट्रगल के समय आदमी अकेला होता है। बिल्कुल सही बात है, जब स्ट्रगल करना पड़ता है, जब मेहनत करनी पड़ती है, समस्याओं का सामना करना पड़ता है, तब कोई साथ देने नहीं आता, कोई आपका साथ नहीं निभाता। अपने भी बिल्कुल जो अपने होते हैं वो भी साथ छोड़ देते हैं। लेकिन जब सफलता में पूरी दुनिया आपके साथ होती है, बिल्कुल सही बात है, जब आप सफल हो जाते हैं तो पूरी दुनिया आपके साथ हो जाती है। दूर दूर के जो रिश्तेदार होते हैं वो भी आपसे रिश्तेदारी निकालना शुरू कर देते हैं। कब? जब आप सफल हो जाते हो। और जब आप सफल नहीं हो, आपका टाइम ख़राब है, आपकी परिस्थितियाँ ख़राब है, किसी वजह से आपका काम अच्छा नहीं चल रहा है, तो रिश्तेदार भी घर वाले भी सब मुँह मोड़ लेते हैं और आपसे बात तक नहीं करते। क्योंकि अगर वो आपके घर आते हैं, आपके पास आते हैं, आपसे बात करते हैं, तो उनके मन में कहीं ना कहीं ये रहता है कि कहीं हमसे कुछ मांग ना ले, क्योंकि आज इसका टाइम ख़राब है, आज इसकी परिस्थितियाँ ऐसी है कि ये हमारे लिए नुकसानदायक हो सकती है, हमसे कुछ ना कुछ मांग सकते हैं। ठीक है, तो पूरी दुनिया कब आपके साथ आती है? जब आप सफल हो जाते हो। ठीक है, तो क्या करना है, अपने आप को ऐसा बनाना है, उस चरम सीमा पर पहुंचना है जहां दुनिया आपसे रिश्ते निकालने के लिए, आपसे मिलने के लिए टाइम मांगे। कहते हैं ना कि सफलता की तैयारी इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचाती हुई आए। तैयारी इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचाती हुई आए। तो अपना एक लक्ष्य बना लो, अपना एक लक्ष्य निर्धारित कर लो कि कुछ भी हो जाए, चाहे कुछ भी हो जाए, हमें उसे हासिल करना ही है। आपको उसके लिए टाइम निकालना होगा। आपकी परिस्थितियाँ अनुकूल हो या प्रतिकूल हो, इससे ये कोई देखने नहीं आएगा। कोई ये नहीं देखेगा कि उस समय आपकी परिस्थितियाँ कैसी थी जब आपका एग्जाम का टाइम था। तो आपको खुद के लिए समय निकालना है, खुद के लिए अपने आप को दुनिया की नज़रों में ऊंचा करने के लिए समय निकालना है, अपने सम्मान के लिए समय निकालना है। जब आप एक अच्छे लेवल पर पहुंच जाते हो तब आपकी समाज में, आपके घर में एक अलग ही इज्जत होती है। ठीक है, तो आइए इसी के साथ क्लास की शुरुआत करते हैं। ये हमारी करंट अफेयर की क्लास है जिसमें हम टेन टॉप, टॉप टेन क्वेश्चन लेके आते हैं और उसके साथ रामबाण और झटका सीरीज में भी हमारे कम से कम बीस से तीस क्वेश्चन हो जाते हैं। तो लगभग चालीस से पचास क्वेश्चन के करीब हमारी एक आधे घंटे की क्लास में क्वेश्चन कवर हो जाते हैं। तो आप लोग कॉपी और पेन लेके बैठेंगे, एक एक क्वेश्चन को नोट डाउन करते हुए चलेंगे। जैसे कि दो तीन क्लास से हमारे अनुच्छेद चले हुए हैं तो हर क्लास में हम बीस तीस अनुच्छेद डाल रहे हैं और वो धीरे धीरे कंप्लीट होते हुए जाएंगे। लेकिन आपको उसके लिए पिछली क्लास लेनी पड़ेगी। अगर आपने पिछली क्लास नहीं ली है तो वहाँ से नोट डाउन करते हुए चलेंगे, सारे अनुच्छेद आपके एक ही जगह नोट डाउन हो जाएंगे और आप आसानी से उसे याद कर लेंगे। चलिए फिर आज की क्लास की शुरुआत करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखते हैं कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने विवाह के लिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने विवाह के लिए उम्र की जो जो लड़कियों की उम्र थी 18 वर्ष निर्धारित की थी, उसे बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, कितने वर्ष रखने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। तो बताइए फटाफट से, 20 वर्ष, 21 वर्ष, 22 वर्ष या 19 वर्ष। तो इसका क्या राइट आंसर हो जाता है, आप लोग फटाफट से इसका आंसर देंगे। एक जो लड़कियों की शादी की उम्र थी वो 18 वर्ष थी, अब उसे कितने वर्ष तक बढ़ाने का प्रस्ताव रखा गया है, मंजूरी दे दी गई है। तो 20 वर्ष, 21 वर्ष, 22 वर्ष या 19 वर्ष। तो कितने वर्ष, 21 वर्ष। यानी अब एक लड़की की शादी आप 21 वर्ष से पहले नहीं कर सकते। वो बालिग कब मानी जाएगी, 21 वर्ष में मानी जाएगी। पहले क्या था कि आप 18 वर्ष तक, 18 वर्ष के बाद लड़की की शादी कर सकते थे, लेकिन अब मंजूरी मिल गई है, अब प्रस्ताव पारित तो हो चुका है, तो आप लड़की की उम्र बढ़ाकर अब कितनी कर दी गई है, 21 वर्ष कर दी गई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नोट डाउन जरूर करते हुए चलेंगे साथ साथ। ठीक है, बार्सिलोग, ये गलत टाइपिंग है, ये क्या है हमारा, बार्सिलोना है। क्या है दूसरा क्वेश्चन हमारा, बार्सिलोना के, इसे ठीक कर लेते हैं, बार्सिलोना, बार्सिलोना के किस स्ट्राइ स्ट्राइकर खिलाड़ी ने स्वास्थ्य कारणों के चलते फुटबॉल से संन्यास लेने की घोषणा की है? बताइए, बार्सिलोना के खिलाड़ी है, उन, उन्होंने संन्यास लेने की घोषणा की है अपने स्वास्थ्य के कारण, स्वास्थ्य खराब होने के कारण। तो बताइए, ऑप्शन ए है हमारा सर्जियो एगुएरो, ऑप्शन बी है लियोनेल मेसी, ऑप्शन सी है नेमार और ऑप्शन डी है हमारा क्रिस्टियानो रोनाल्डो। बताइए फटाफट से इसका राइट आंसर क्या हो जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाता है हमारा सर्जियो एगुएरो। क्या हो जाता है, सर्जियो एगुएरो ने संन्यास लेने की घोषणा की है फुटबॉल से। क्यों की है? क्योंकि उनका स्वास्थ्य अच्छा नहीं है, स्वास्थ्य खराब है, इसलिए उन्होंने घोषणा की है संन्यास लेने की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। इसके बाद आ जाती है हमारी झटका सीरीज, और झटका सीरीज में आज हम क्या लेके आए हैं, यूपी स्पेशल। क्या लेके आए हैं, यूपी स्पेशल, यानी उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश स्पेशल लेके आए हैं। आप लोग फटाफट से नोट डाउन करते हुए चलेंगे। उत्तर प्रदेश स्पेशल।
तो इसमें एक एक क्वेश्चन को बहुत अच्छे से देखते हुए चलेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि यूपी में हीरा कहाँ से प्राप्त होता है? बताइए फटाफट से, यूपी में हीरा कहाँ से प्राप्त होता है, यानी हीरा कहाँ पे मिलता है? यूपी में हीरा कहाँ से प्राप्त होता है? फटाफट से आंसर देंगे आप लोग। ऑप्शन वन है हम, वो ऑप्शन नहीं है इसमें। बताइए यूपी में जो हीरा है वो कहाँ से प्राप्त होता है? फटाफट से इसका आंसर देंगे मुझे आप लोग, साथ साथ ही आंसर देते हुए चलिए, ठीक है। एक सेकंड होल्ड करेंगे। चलिए, ये फ़ोन आ गया था ना बीच में, इसलिए मुझे क्या करना पड़ा, फ़ोन को रिसीव करना पड़ा। तो शुरुआत करते हैं फिर से। तो क्या है हमारा फर्स्ट क्वेश्चन कि यूपी में हीरा कहाँ से प्राप्त होता है, फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा। तो इसका आंसर क्या हो जाता है हमारा, बांदा, बांदा हमीरपुर। फटाफट से नोट डाउन करते हुए चलेंगे। कहाँ से प्राप्त होता है? बांदा हमीरपुर से प्राप्त होता है यूपी में हीरा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यूपी में सबसे कम अनुसूचित जाति, बताइए यूपी में सबसे कम अनुसूचित जाति वाला जो जिला है वो कौन सा है? बताइए अनुसूचित जाति वाला जिला कौन सा है यूपी में? तो इसका नाम है कन्नौज। यहाँ पे लिख देते हैं, क्या है इसका नाम? कन्नौज है। बिल्कुल धीरे धीरे करते हुए चलेंगे, आप लोग अच्छे से नोट डाउन करते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय रामकथा संग्रहालय है, ये ये गलत लिखा हुआ है, संग्रहालय, संग्रहालय एवं आर्ट गैलरी कहाँ पर है? अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय एवं एवं आर्ट गैलरी कहाँ पर है? बताइए फटाफट से। तो कहाँ पर है यूपी में संग्रहालय एवं आर्ट गैलरी? फटाफट से आंसर देंगे। तो ये है हमारी अयोध्या में। कहाँ पर है? अयोध्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चीनी उत्पादन में प्रथम राज्य, चीनी उत्पादन में प्रथम राज्य कौन सा है? बताइए फटाफट से, चीनी उत्पादन में प्रथम राज्य कौन सा है? और चीनी जो शोध संस्थान है वो भी बताएंगे आप लोग। तो चीनी उत्पादन में प्रथम राज्य यूपी है। और चीनी शोध संस्थान, चीनी शोध संस्थान कहाँ पर है? शोध संस्थान है हमारा कानपुर में। कहाँ पर है? कानपुर में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीनी किसकी किस्म है? चीनी जो है वो किसी की किस्म भी है। कौन सा ऐसा फल है जिसकी किस्म चीनी है? चीनी खाने वाली चीनी नहीं, एक किस्म होती है जिसका नाम है चीनी, और वो किसकी किस्म है? तो वो केले की किस्म है। केले की किस्म क्या है? चीनी केले की किस्म है। कंफ्यूज नहीं होंगे, बिल्कुल सही आंसर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश की पहली चीनी मिल कहाँ लगाई गई थी? बताइए फटाफट से, देश की पहली चीनी मिल कहाँ लगाई गई थी? बताइए। तो कब लगाई गई थी? ये 1903 में लगाई गई थी। कहाँ पर? देवरिया के प्रतापपुर में। कहाँ पर? देवरिया के प्रतापपुर में। देवरिया के प्रतापपुर में लगाई गई थी। कब लगाई गई थी? 1903 में लगाई गई थी चीनी मिल। देश की सबसे पहली चीनी मिल थी ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रिटिश शासन के दौरान यूपी में भूमि पंजीकरण किस अधिकारी द्वारा किया जाता है? बताइए, भूमि पंजीकरण किस अधिकारी द्वारा किया जाता है? फटाफट से देंगे इसका आंसर। तो पहले किया जाता था लिपिक के द्वारा, और अब किसके द्वारा किया जाता है? अब किया जाता है लेखपाल के द्वारा। किसके द्वारा? लेखपाल के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बेतवा नदी यमुना नदी से कहाँ पर मिलती है? फटाफट से बताएंगे, बेतवा नदी यमुना नदी से कहाँ पर मिलती है? यूपी में कहाँ पर मिलती है? तो बताइए। तो ये मिलती है हमीरपुर में। कहाँ पर मिलती है? यूपी में हमीरपुर में मिलती है बेतवा नदी यमुना नदी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम गोम गोमती नदी का उद्गम कहाँ से है? बताइए फटाफट से, गोमती नदी का उद्गम कहाँ से है? तो ये मधु टांडा का क्षेत्र है। कहाँ? पीलीभीत में। पीलीभीत फुलहर झील कहाँ से? मधु टांडा का क्षेत्र, यहाँ पे लिख देते हैं मधु टांडा का क्षेत्र। तो कहाँ से है? पीलीभीत में, पीलीभीत। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यूपी का सबसे पुराना पक्षी विहार कौन सा है? यूपी का सबसे पुराना पक्षी विहार बताइए कौन सा है? तो ये है नवाबगंज। कौन सा है? नवाबगंज। नोट डाउन करेंगे, नवाबगंज। ठीक है, यूपी का सबसे पुराना पक्षी विहार।
ठीक है, अब इसका नाम बदलकर क्या हो गया है? शहीद चंद्रशेखर आजाद पक्षी विहार हो गया है। क्या हो गया है? शहीद चंद्रशेखर आजाद पक्षी विहार हो गया है नवाबगंज पक्षी विहार का नाम बदलकर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि राज्य की एकमात्र अफीम फैक्ट्री, यानी उत्तर प्रदेश की एकमात्र अफीम फैक्ट्री हीरा कहाँ से प्राप्त होता है? हीरा गलत लिखा हुआ है इसमें, ये, ये इसमें क्या है? राज्य की एकमात्र अफीम फैक्ट्री कहाँ, कहाँ पर है? फटाफट से लिखेंगे, टाइपिंग मिस्टेक है, इसे आप लोग काट देंगे। एकमात्र हीरा फैक्ट्री कहाँ पे है? ये है क्वेश्चन कि राज्य की एकमात्र अफीम फैक्ट्री कहाँ पर है? फटाफट से आंसर देंगे। राज्य की एकमात्र अफीम फैक्ट्री, फटाफट से बताइए क्या हो जाता है इसका आंसर। तो इसका आंसर हो जाता है हमारा गाजीपुर। कहाँ पे है? गाजीपुर में है, गाजीपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पान प्रयोग एवं प्रशिक्षण केंद्र, बताइए फटाफट से यूपी में पान प्रयोग एवं प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर है? बताइए। तो ये है महोबा में। कहाँ पर है? महोबा, यूपी के महोबा में। नेक्स्ट है रामगंगा परियोजना कहाँ स्थित है? बताइए फटाफट से, रामगंगा परियोजना कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर हो जाता है हमारा बिजनौर। और अगर आपसे पूछा जाए कि यूपी में गंगा कहाँ से प्रवेश करती है, तो बिजनौर से ही प्रवेश करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है शीतला जल विद्युत परियोजना, शीतला जल विद्युत परियोजना स्थित है कहाँ पे? बताइए फटाफट से। तो ये झांसी में है, बेतवा नदी पर। कहाँ पर? झांसी में बेतवा नदी पर है, बेतवा नदी पर। कौन सी? शीतला जल विद्युत परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है पार्वती अरंगा, पार्वती अरंगा, फटाफट से देंगे इसका आंसर। पार्वती अरंगा वन्यजीव विहार कहाँ पर स्थित है? पार्वती अरंगा वन्यजीव विहार, विहार कहाँ पर स्थित है? फटाफट से बताएंगे आप लोग। पार्वती अरंगा, ठीक है, फटाफट से बताइए इसका आंसर क्या हो जाता है। तो ये कहाँ पर है हमारा पार्वती अरंगा वन्यजीव विहार? ये हमारा यूपी के गोंडा में है। कहाँ पे है? इसका आंसर हम यहीं पे लिख देते हैं, गोंडा में। कहाँ पर है? गोंडा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है पटना वन्यजीव विहार कहाँ पर है? पटना वन्यजीव विहार अगर आपसे पूछा जाए तो ये एटा में है। एटा मैनपुरी आपने सुना होगा, एटा में है, यूपी के एटा में। नेक्स्ट है चित्रकूट में कौन सा वन्यजीव विहार है? बताइए चित्रकूट में कौन सा वन्यजीव विहार है? वन्यजीव विहार का नाम बताना है आपको, कौन सा है? रानी वन्यजीव विहार, रानी वन्यजीव विहार है चित्रकूट में।
है जो रानी वन्यजीव विहार। फटाफट से नोट डाउन करेंगे इन्हें, फिर नेक्स्ट चलते हैं। फटाफट से नोट डाउन कीजिए। रानीपुर है ये, क्या है? रानीपुर, रानीपुर वन्यजीव विहार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन कि पश्चिम बंगाल की दुर्गा पूजा को किससे, किसने सांस्कृतिक विरासत का दर्जा प्रदान किया है? बताइए किसने किया है सांस्कृतिक विरासत का दर्जा प्रदान? फटाफट से बताएंगे। ऑप्शन ए है हमारा UNO, option UNO, option B है हमारा यूनेस्को, ऑप्शन सी है अमूर्त सांस्कृतिक विरासत और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाता है यूनेस्को, यानी दुर्गा पूजा को यूनेस्को ने सांस्कृतिक विरासत का दर्जा प्रदान किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज मुकुंद नरवणे, थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज मुकुंद नरवणे को किसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? बताइए फटाफट से। C S S, C S C का, सी एस आई एफ का, आर पी एफ का या आई ई बी पी का? बताइए फटाई फटाफट से। ये I T B P है, I T B P, I T B P का। तो ऑप्शन ए है हमारा सी एस सी का, ऑप्शन बी है सी एस आई एफ का, ऑप्शन सी है आर पी एफ का और ऑप्शन डी है I T B P का। तो मनोज मुकुंद नरवणे को किसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? सी एस सी का नियुक्त किया गया है। Option one is the right answer. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि कौन सा एयरपोर्ट जल्द ही देश का फोर रनवे वाला पहला एयरपोर्ट बन जाएगा? कौन सा एयरपोर्ट जल्द ही देश का फोर रनवे वाला एयरपोर्ट बन जाएगा? तो ऑप्शन ए है हमारा नेताजी अंतर्राष्ट्रीय नेताजी सुभाष चंद्र, नेताजी सुभाष चंद्र अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट, ठीक है। ऑप्शन बी है कोचीन अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट, ऑप्शन सी है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट और ऑप्शन डी है सरदार वल्लभ भाई अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट। तो ऑप्शन क्या हो जाता है हमारा? ऑप्शन हो जाता है हमारा राइट ऑप्शन सी, यानी इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट देश का फोर रनवे वाला पहला एयरपोर्ट बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फटाफट से करते हुए चलेंगे। सिक्स नंबर क्वेश्चन है हमारा, बाजार नियामक सेबी ने नियमों के उल्लंघन पर, बाजार नियामक सेबी ने नियमों के उल्लंघन पर फटाफट से बताएंगे किस कंपनी पर बहत्तर करोड़ रुपए का जुर्माना लगा दिया है? किसने, किस कंपनी पर लगाया है? कंपनी है हमारी विंसम टेक्सटाइल, ऑप्शन बी है वर्धमान टेक्सटाइल, ऑप्शन सी है the Lakshmi mills company limited और ऑप्शन डी है हमारा अरविंद लिमिटेड। तो बताइए किस कंपनी पर लगाया है बाजार नियामक सेबी ने नियमों के उल्लंघन करने पर बहत्तर करोड़ रुपए का जुर्माना? तो ऑप्शन ए हमारा यानी विंसम टेक्सटाइल पर लगा दिया है बहत्तर करोड़ रुपए का जुर्माना। Option one, option A is the right answer. Next question देखेंगे हमारा, इसके बाद आ जाती है हमारी रामबाण प्रश्नों की सीरीज, जिसमें हमने फिर से यूपी के ही क्वेश्चन लिए हैं। आज हमारा क्या है, यूपी स्पेशल है, तो आप फटाफट से इसे नोट डाउन करते हुए चलेंगे। बताइए यूपी में प्रमुख रेल इंजन संयंत्र कहाँ पर स्थित है? बताएंगे फटाफट से। यूपी में प्रमुख रेल इंजन संयंत्र कहाँ पर स्थित है, फटाफट बताइए। और कुल कितने रेल इंजन कारखाने हैं आपको ये भी बताना है। तो ये स्थित है हमारा मुगल सराय में, ठीक है। कहाँ पर स्थित है हमारा? मुगल सराय में। मेरे साथ साथ ही नोट डाउन करते रहेंगे आप। कहाँ पर है? मुगल सराय, ठीक है। यूपी में प्रमुख रेल इंजन संयंत्र कहाँ पर स्थित है? ये हमारा मुगल सराय में है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि कुल कितने रेल इंजन हैं, तो दो रेल इंजन है, मुगल सराय और रायबरेली। मुगल सराय डीजल इंजन है और रायबरेली मॉडर्न कोच फैक्ट्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हमारा, प्रदेश में कुल रेल इंजन कारखाने कहाँ पर है? बताइए प्रदेश में कुल रेल इंजन कारखाने, ये क्वेश्चन आ गया हमारा। तो कौन कौन से है? मुगल सराय और रायबरेली में है। कहाँ पे है? मुगल सराय और रायबरेली। मुगल सराय और रायबरेली, राय बरेली, दो बरेली है, एक रायबरेली है, एक बास बरेली है, ठीक है। तो ये कहाँ पे है? मुगल सराय और रायबरेली में है। मुगल सराय में है हमारा डीजल इंजन और रायबरेली में है हमारा मॉडर्न कोच फैक्ट्री। तीसरा है, है हमारा, कुल पूछे है ना, तो तीसरा हो जाता है हमारा झांसी में, चौथा हो जाता है हमारा फतेहपुर में और पांचवा हो जाता है हमारा ग्रेटर नोएडा में। तो सारे लिख लेंगे। तीसरा हो जाता है हमारा झांसी में, झांसी, ग्रेटर नोएडा, ठीक है। मुगल सराय, रायबरेली, झांसी, ग्रेटर नोएडा और क्या हो जाता है? फतेहपुर सीकरी। क्या हो जाता है? यहीं पे लिख देते हैं फतेहपुर सीकरी, फतेहपुर सीकरी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि प्रदेश सरकार ने यानी उत्तर प्रदेश सरकार ने, उत्तर प्रदेश सरकार ने वित्तीय स्वास्थ्य की देखरेख तथा सरकारी लेन देन में पारदर्शिता लाने के लिए कौन सी वेबसाइट तैयार की है? बताइए फटाफट से। उत्तर प्रदेश सरकार ने वित्तीय स्वास्थ्य की देखरेख तथा सरकारी लेन देन में पारदर्शिता लाने के लिए कौन सी वेबसाइट तैयार की है? वेबसाइट का नाम क्या है? तो वेबसाइट का नाम है कोसवानी। क्या है? कोसवानी है वेबसाइट का नाम।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, घरेलू व्यक्तिगत सौर जल हीटर के लिए आर्थिक सहायता योजना के अंतर्गत यूपी राज्य में क्या प्रोत्साहन किया गया? बताइए फटाफट से, यूपी राज्य में क्या प्रोत्साहन किया गया, किस चीज़ का प्रोत्साहन किया गया? तो बट्टा, किसका, ये टाइपिंग मिस्टेक है, किसका प्रोत्साहन किया गया? बट्टे का। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यूपी के मुख्य व्यापारिक फसल कौन सी है? यूपी की मुख्य व्यापारिक फसल कौन सी है? कौन सी है? गन्ना है, जिससे सबसे ज़्यादा क्या बोलते हैं, नकदी फसल भी बोलते हैं, जिससे सबसे ज़्यादा पैसा कमाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि यूपी के एच सी के, एच सी यानी हाई कोर्ट, क्या है? एच सी यानी हाई कोर्ट। यूपी के एचसी के हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? बताइए, यूपी के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? बताइए। तो कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। कौन करता है? राष्ट्रपति। और शपथ कौन दिलाता है? शपथ दिलाता है राज्यपाल। अगर शपथ पूछा जाए तो शपथ कौन दिलाता है? शपथ दिलाता है राज्यपाल यानी गवर्नर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना टीकाकरण के लिए यूपी में कौन से दिन सुनिश्चित किए गए हैं? ये पहले क्वेश्चन है, जब कोरोना के टीके लगाए जा रहे थे तो कौन से दिन सुनिश्चित किए गए हैं यूपी में? फटाफट से बताएंगे। शुक्रवार और गुरुवार। गुरुवार और शुक्रवार को क्या किए जाते हैं? टीके लगाए जाते हैं। शुक्रवार और गुरुवार, गुरुवार <coughs> सॉरी। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ पे है? ये क्या है? रेलवे है। उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय बताइए कहाँ पर है? तो उत्तर मध्य का है इलाहाबाद में और पूर्वी रेलवे का है हमारा गोरखपुर में। कहाँ पर है ये? इलाहाबाद में है, इलाहाबाद में। और अगर पूर्वी रेलवे का पूछा जाए तो पूर्वी रेलवे का लिखेंगे गोरखपुर में। कहाँ पर है? गोरखपुर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूपी में लोकायुक्त का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? यूपी में लोकायुक्त का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो ये होता है हमारा आठ वर्ष का। और लोकायुक्त कौन है वर्तमान में? संजय मिश्रा है। कितने वर्ष का होता है? आठ वर्ष का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फटाफट से इन्हें नोट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट देखते हैं उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन कि नेपाली नेपाली कांग्रेस पार्टी ने किसे पार्टी का अध्यक्ष चुना है? बताइए फटाफट से किसे चुना है। राइट आंसर बताएंगे आप लोग। ऑप्शन ए है हमारा विमलेंद्र निधि, ऑप्शन बी है प्रकाश शर्मा, ऑप्शन सी है विश्वेश्वर प्रसाद कोइराला और ऑप्शन डी है शेर बहादुर देउबा। बताइए नेपाली कांग्रेस ने किसे पार्टी का अध्यक्ष चुना है? तो ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाता है, यानी शेर बहादुर देउबा को चुना है नेपाली कांग्रेस पार्टी ने अपना अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर एट, म्यांमार की नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट ने किस क्रिप्टो करेंसी के उपयोग को मंजूरी देती दे दी है? फटाफट से बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाता है। ऑप्शन ए है हमारा बिटकॉइन, ये बिटकॉइन नहीं बिटकॉइन है। ऑप्शन बी है टेदर, ऑप्शन सी है लाइट कॉइन और ऑप्शन डी है इथेरियन। ये है इथेरियन, इथेरियन, ठीक है, इथेरियम, इथेरियम है, रियम यहाँ पे लिख देती हूँ मैं, इथेरियम, ये गलत मिस्टेक हो रखी, टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है। तो कौन सी है म्यांमार की नेशनल व्यापार म्यांमार की नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट ने किस क्रिप्टो करेंसी के उपयोग को मंजूरी दी है? तो उस क्रिप्टो करेंसी का नाम है टेदर। क्या है? टेदर। टेदर को दी है मंजूरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे नाइन नंबर कि यू गवर्नमेंट के एक सर्वे के अनुसार विश्व के 20 सबसे प्रशंसनीय व्यक्तियों में किसे प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? फटाफट से बताएंगे किसे प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। ऑप्शन ए है हमारा जो बाइडेन, ऑप्शन बी है बराक ओबामा, ऑप्शन सी है कमला हैरिस और ऑप्शन डी है नरेंद्र मोदी। ये का अमेरिका की उपराष्ट्रपति है, उपराष्ट्रपति है, ये पूर्व राष्ट्रपति है, पूर्व राष्ट्रपति, ये वर्तमान राष्ट्रपति है और ये हमारे राष्ट्र हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, ठीक है। तो बताइए फटाफट से किसे 20 सबसे प्रशंसनीय व्यक्तियों में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? ये क्या है? स्थान है, स्थान प्राप्त हुआ है तो किसे हुआ है? बराक ओबामा को, यानी option B is the right answer. Barack Obama को 20 सबसे विश्व के विश्व के 20 सबसे प्रशंसनीय व्यक्तियों में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, झटका सीरीज आ जाती है जिसमें आ जाते हैं हमारे अनुच्छेद, जो हम कंप्लीट कर रहे हैं, तीन दिन से कंप्लीट कर रहे हैं हम, धीरे धीरे हम इन्हें सारे अनुच्छेद को कंप्लीट कर लेंगे। हमने अनुच्छेद 93 तक पढ़ा था, अब पढ़ेंगे 94। अनुच्छेद 94 में क्या है? अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का पद रिक्त होना। अनुच्छेद 95 में क्या है? अध्यक्ष में, में कर, अध्यक्ष के कर्तव्य एवं शक्तियां। क्या है? अध्यक्ष के कर्तव्य एवं शक्तियां। अनुच्छेद 96 में क्या है? अध्यक्ष उपाध्यक्ष को पद से हटाने का संकल्प हो तब उसका पीठासीन न होना। अनुच्छेद सत्तानवे यानी 97 में क्या है कि सभापति, उप उपसभापति तथा अध्यक्ष उपाध्यक्ष वेतन और भत्ते। सभापति है, उपसभापति है, अध्यक्ष है और उपाध्यक्ष के वेतन और भत्ते है अनुच्छेद सत्तानवे यानी 97 में। अनुच्छेद अट्ठानवे में क्या दिया गया है? संसद का सचिवालय दिया गया है। अनुच्छेद 99 सदस्य द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान। अनुच्छेद 100 में क्या है? संसाधनों में मतदाता रिक्तियों के होते हुए भी सदनों के कार्यकाल करने की शक्ति और गणपूर्ति।
अनुच्छेद 108 में क्या है, कुछ दशाओं में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक। और अनुच्छेद 109 में क्या है, धन विधेयक के संबंध में विशेष प्रक्रिया है। एक बार फिर से रिपीट कर देती हूँ, अनुच्छेद 94 में है अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का पद रिक्त होना। अनुच्छेद पिचानवे अध्यक्ष के कर्तव्य एवं शक्तियां। अनुच्छेद छियानवे अध्यक्ष उपाध्यक्ष को पद से हटाने का संकल्प हो तब उसका पीठासीन न होना। अनुच्छेद सत्तानवे सभापति उपसभापति तथा अध्यक्ष उपाध्यक्ष के वेतन और भत्ते हैं। अनुच्छेद अट्ठानवे में संसद का सचिवालय है। अनुच्छेद निन्यानवे में संसद द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान है। अनुच्छेद सौ में संसाधनों में मतदान मतदान रिक्तियों के होते हुए भी सदनों के कार्य करने की शक्ति और गणपूर्ति है। अनुच्छेद 108 में कुछ दशाओं में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक है और अनुच्छेद 109 में धन विधेयक के संबंध में विशेष प्रक्रिया है। आगे देखेंगे अनुच्छेद 110। अनुच्छेद 110 में क्या है, फटाफट से नोट डाउन करते हुए चलेंगे। अनुच्छेद 110 में आप वीडियो को रोक के भी नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। अनुच्छेद 110 में है धन विधेयक की परिभाषा। अनुच्छेद 111 में है विधेयकों पर अनुमति। अनुच्छेद 112 में वार्षिक वित्तीय विवरण दिया गया है। अनुच्छेद 118 में प्रक्रिया के नियम है। अनुच्छेद 120 में संसद में प्रयोग की जाने वाली भाषा है। अनुच्छेद 123 में संसद में विश्रांति काल में राष्ट्रपति की अध्यादेश शक्ति है। अनुच्छेद 124 कहता है उच्चतम न्यायालय की स्थापना। ये क्या है, उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन। अनुच्छेद 125 कहता है न्यायाधीशों का वेतन। अनुच्छेद 126 में कार्य मुख्य न्यायमूर्ति की नियुक्ति है। अनुच्छेद 127 में तदर्थ न्यायमूर्तियों की नियुक्ति है। अनुच्छेद 128।